आज एक बहुत स्पेशल दिन है काफी फोन कॉल्स आए कि मुझे एक क्विक तरीका बताईए कि मैं अपनी क्लाइंट को एक क्विक सेटिंग एक बहुत जल्दी सेटिंग कैसे दे सकूँ तो आज का वीडियो हमने उसी पर बनाया है हमने आज फ्लाट आइन यूज किये है आइकानिक कंपनी की और हमने किये हैं टॉंग्स जिसको आप लोग स्पाइरल कर्ल्स भी कहते हैं हमने आज व प्रोफाइल सेक्षिन और रेडियल सेक्षिन का इस्तेमाल करेंगे यह लूग क्रेट करने के लिए यह लूग बहुत ही क्विक है बहुत जल्दी हो जाएगा जनरली अगर सलॉंग्स में आप करते हैं तो हार्डली टेक्स 10-15 मिनिट्स मैंक्स 20 मिनिट्स में आपका यह ल प्लेट आयन है और फ्लाट आयन यूज़ किया है सबसे पहले हम एक पिविटिंग सेक्षिन को कोम करेंगे अप्रॉक्सिमेटली आपको 90 डिग्री इस तक कोम करना है और इस सेक्षिन पर हम लोग आयन को ट्विश्ट करेंगे ओन दो लेफ साइड जैसे कि आप देख सकते सेक्षिन को 90 Day पर दुइस को आपको ट्विश्ट करना आए ऊनती डिग्री तक और पूरा इस को ट्विश्ट करके धीरे थीरे आपको आएन स्लाीड करनी है इसмें एक चीज़ का ध्यां रखना है कि आपको आयन की जो होल्डिंग होते है वह वर्टिकल पकड़नी है उसको तो आपको हमेशा वर्टिगल पकड़ना है ताकि आपका जो section है वो नीट रहे और एक चीज़ में और ध्यान रखनी है कि आपके जो sections रहेंगे वो medium sections रहेंगे ज्याधा fine या ज़्यादा thick sections आपको नहीं लेने है, medium sections लोग पर एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो आप sections लेंगे वो even होने चाहिए, ऐसा नहीं कि आपने एक जगा ज़्यादा बड़ा section ले लिया और एक जगा ज़्यादा थोटा section ले लिया, तो medium sections पर काम करने है, but even sections होने सकते हैं कि हम almost जो हमारा एक quadrant है वो complete कर चुके हैं, तो similarly हम लोग iron को twist करेंगे और उसको slide करते जाएंगे towards the ends, ends पे भी आपको ध्यान देना है, अगर आपको एक twist extra करना है end पे तो आप उसको भी कर सकते हो, एक चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना है इसमें कि आपके ज हैर में से एक steam निकलेगी, एक भाफ निकलेगा जिससे client को चटका लग सकता है, तो हमेशा आपको यह चीज़ का ध्यान रखना है, जबी भी आप iron से या blow dry से या कोई भी thermal material से जैसे आप heat दे रहे हैं, किसी भी machinery से अगर आप काम कर रहे हैं, तो आपको हमेशा है 100% dry रखन आपकी client पे भी face करते हैं, तो आप dab dab technique भी use करते हैं, dab dab technique में generally हम iron को press करते करते आगे ले जाते हैं, अगर आपकी iron जो है वो properly slide नहीं हो रही, तो ही आप dab dab technique का use करें, जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा एक side almost complete हो चुका है with our out curls, we will start with our left side now, left side पे भी हम एक pivoting section से ही start करेंगे, और pivoting section generally इसले ले रहे हैं ताकि हर एक section हमारा even आए और उपर से नीचे तक हमारा result जो है वो proper आए, जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस section को हमने अब right की तरफ twist किया है, that is right, iron जो है वो हमने उपर से ही रखे है ताकि आपको समझने में थ twist किया है, वो हमने towards right side किया है, तो यह चीज आपको ध्यान रखनी है, आपका जो section है वो हमेशा symmetry में होना चीए, हमेशा similar होना चीए, for out curls आपको, आपका section जो है, अगर आपकी dummy का right side का section है, तो उसको आपको left side पे twist करना है, from the behind, और अगर आपका जो left side का section है, तो उसको right की तरफ twist करना है, ताकि आपको proper out curls का result मिल जाए, इसमें एक चीज का और आप ध्यान रखे कि इस section को आपको ज्यादा wide नहीं करना है, ज्याता चोड़ा नहीं करना है, आपको एकदम पतला कर देना है, ताकि आपकी जो iron में जो holding है, वो एकदम proper हो जाए, आपकी जो iron है, उस है, उस पे भी ध्यान देना है, अगर आप fine hair पे काम कर रहे हो, अगर आप पतले hair पे काम कर रहे हो, तो उसमें iron का temperature आपको कम रखना है, जनरली 160 से लेकर के 180 तक अगर आप पतले hair पे काम कर रहे हो, तो it is very okay, अगर आप थोड़े से medium hair पे काम कर रहे हो, तो 200 तक आप temperature और एक चीज का आपको इसमें ध्यान देना है कि आपकी जो आयन है वो एक जगा पे रुकनी नहीं चाहिए, प्लीज ये चीज का ध्यान रखेगा वरना आपका जो सेक्शन है वो बर्न हो जाएगा, आयन जो है वो constantly move होती रहने चाहिए, अगर एक जगा पे रुक भी रही है तो आपको उसको छोड़ देना है और सेक्शन को आप वापिस पकड़ सकते हो, इसमें कोई मनाई नहीं है, आप उस सेक्शन को फिर से पकड़ लो, अगर वो बाल जल रहे हैं तो आप उसको ठीक नहीं कर पाओगे, पर अगर आपका सेक्शन थोड़ा सा 19-20 हो रहा है तो आप बाद में से ठीक कर सकते हो, तो ये चीज़ का आपको गिध्यान रखना है, प्रेजंस ऑफ माइंड ओन फ्लोर आपको हमेशा रखना है, similarly हमने आगे के सेक्शन को भी towards the right ट्विस्ट किया है और हम लोग दीरे दीरे हमारी आयन जो है वो डाप डाप टेक्नीक से आगे लेक्या रहे है, इसमें आप डाप टेक्नीक भी उस कर सकते हैं, आप आयन स्लाइड भी कर सकते हो, जो आपको easy लगता है, जैसे आपको easy लगता है, आप वैसे कर सकते हो, last section पे हम काम करेंगे, last section को भी हम similarly 90 डिग्री की तरफ लिफ्ट करके उसको twist कर देंगे, ये लुक ब मैं एक मिनिट भी गिनता हूँ तो आपको पंदरा मिनिट लगते हैं इन दी एंड हम लोग यूज करेंगे हमारा क्यों का होल्ड स्परे ताकि इस लुक को एक प्रॉपर होल्ड मिल जाए तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि दो रिजल्ट है वो कम्पलीट हो चुका है तो जैसा कि आप लोगों ने देखा कितना अमेजिंग सा लुक आया है आप लोगों को अच्छा लगा होगा बहुती क्विक सेटिंग है बहुत जल्दी हो जाता है 15-20 मिनिट में आप ये लोग पूरा का पूरा कम्पलीट कर सकते हो इसमें एक दो चीजों का घ्यान रखेगा कि आपकी जो आयन है वो वर्टिकल होनी चाहिए और एक चीज इसमें प्रेजंस ऑफ माइंड भी होनी बहुत ज़रूरी है कि आप जब लेफ साइड खड़े हो तो आपको आयन को किस साइड तुस्ट करना है तो कैसा लगा आप लोगों को वीडियो मुझे ज़रूर बताएगा कमेंट के सेक्शन में लाइक करे इस वीडियो को शेर करो जितने लोगों की इसकी जरूरत है और सब्सक्राइब कर दीजे इस चैनल को ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें अगर आपको hair and chemical या makeup के professional courses करने है तो दिये हुए number पर आप WhatsApp कर सकते हैं This is Nati Ganga, signing off, take care